हेलो स्टूडेंट, इस वीडियो के माध्यम से management of inventory रहतिये के प्रबंध के चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं। पूरी वीडियो को देखना है, लाइन से आपको पढ़ना है, पूरा अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारा ज्ञान मिलेगा और जब भी पेपर देंगे तो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। तो आपको मैं बताना चाहता हूं, रहतिये को इंग्लिश में इन्वेंटरी कहते हैं, रहतिया का को हम इंग्लिश में स्टॉक भी कहते हैं। कोई भी बिजनेस हमें चलाना हो, कोई भी बिजनेस, किसी भी बिजनेस को चलाने के लिए जो स्टोर में गुड्स रखा होता है उसको हम स्टॉक कहते हैं, रहतिया कहते हैं, इन्वेंट्री कहते हैं, स्कंध के नाम से जानते हैं। कोई भी बिजनेस थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कपड़े का मॉल होता है, कपड़े की दुकान होती है, मॉल में जो शोरूम में लगाया जाता है सामान, जहां पर लोग आते हैं पसंद करते हैं, सही है, बिक बिकने के लिए वो भी गुड्स कहलाता है। बाकी जो स्टोर में रखा होता है, गोडाउन में रखा होता है विक्रय के लिए, बेचने के लिए या किसी वस्तु के प्रोडक्शन के लिए, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं स्टॉक, उसको बोलते हैं इन्वेंट्री। आपको साफ-साफ समझना है, बिजनेस को चलाने के लिए, बिजनेस को ऑपरेट करने के लिए, जो बिजनेस में, जो स्टोर में, गोडाउन में गुड्स रखा होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? इन्वेंट्री बोलते हैं, स्टॉक बोलते हैं, रहतियों के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अब मैं आपको बताना चाहता हूं इसमें स्टॉक में किसको किसको शामिल किया जाता है। स्टॉक में किसको किसको शामिल किया जाता है, पहला लिखना है आपको रॉ मटेरियल। इसका मतलब क्या होता है? कच्चा माल। कच्चा माल इसको कहां शामिल करते हैं? रॉ मटेरियल क्या होता है? रॉ मटेरियल का मतलब होता है जैसे हम हैं ये शर्ट पहने ना, ये शर्ट का कपड़ा दर्जी के लिए रॉ मटेरियल कहलाएगा। रॉ मटेरियल के लिए उसके लिए बटन, क्योंकि पहले कपड़ा खरीद के लाएगा, फिर बटन खरीद के लाएगा, धागा लाएगा, तब सिलेगा। अब जहां ये कपड़ा बना होगा उसके लिए धागों से बना होगा, रेशों से बना होगा। मतलब कि ऐसा कोई सामान, भाई जब ये धागा था तो कपड़ा पहनने के काम थोड़ी आता, तो इसको पक्के में तब्दील करना पड़ता है। लकड़ी जो कटती है, लकड़ी, लकड़ी आप जानते हैं, जिससे हम फर्नीचर बनाते हैं, बेड बनाते हैं ना, ये बोर्ड बनाया जाता है, लकड़ी से ही बनाया जाता है। तो इसके पहले जहां से कटाई होती है तो उसका प्रयोग नहीं होता है।
भाई काट करके लाएंगे लकड़ी तो जलाने की बात अलग हो जाती है, लेकिन अगर ये लकड़ी ये क्या बोलते हैं, क्या लगा है, एल्यूमिनियम लगा है चारों तरफ, हमारे बोर्ड के चारों तरफ कील लगी है, ये पहले क्या होता है, ये यूज करने लायक नहीं होता। जब यूज करने की कंडीशन में नहीं होता तो उसको रॉ मटेरियल कहते हैं। यूज करने की कंडीशन में ब-, बनाया जाता है इसको, तब इसको हम बोल देते हैं वाइट बोर्ड, इसको बोल देते हैं कील, इसको बोल देते हैं कपड़ा, ठीक है। तो इसको raw material, opening stock of raw material होगा, क्लोजिंग होगा, उसको स्टॉक में शामिल किया जाएगा, ठीक है। अगला होता है अर्धनिर्मित माल बोल रहा है, दूसरा लिखिएगा सेमी, सेमी फिनिश्ड गुड्स, अर्ध निर्मित माल। अर्धनिर्मित का मतलब क्या होता है? कभी-कभी होता है कि सामान आधा बना है आधा नहीं बना है। जैसे हम कपड़े का एग्जाम्पल दे देते हैं, लकड़ी का एग्जाम्पल दे देते हैं, बेड आता है, बेड आपको घर में होगा, तखत आपके घर में होगा, कुर्सी आपके घर में होगी। कभी-कभी होता है आधा बना रहता है आधा नहीं बना रहता है। कहीं-कहीं पर देखो दरवाज़ा बनता होगा लोहे की फैक्ट्रियों में, तो आधा बना होता है आधा नहीं बना होता, उसको बोलते हैं अर्धनिर्मित, सेमी वेरिएबल, उसमें कुछ बनाया जाता है कुछ जोड़ा जाता है। अगला क्या है? फिनिश गुड्स। फिनिश गुड्स इसको बोलते हैं निर्मित माल। निर्मित का मतलब होता है जो 100% बन गया है, केवल उसको सेल करना है बस, उसको बोलते हैं फिनिश गुड्स। फिनिश में भी ओपनिंग होता है, क्लोजिंग होता है, इन सब में ओपनिंग क्लोजिंग होता है। उसके बाद होता है सहायक माल, सब्सिडरी गुड्स, इसको क्या बोलते हैं? सहायक माल। इसमें कुछ बना होता है कुछ नहीं बना होता है, इसको सब्सिडरी गुड्स बोला जाता है। इसको अपने कॉपी में लिख लीजिए, अच्छे से लिख लीजिए, ठीक है। गुड्स इतने होते हैं, रॉ मटेरियल, सेमी मतलब आधा बना है आधा नहीं बना है, फिनिश का मतलब बन गया है पूरा, ठीक है। उसके बाद सब्सिडरी का मतलब होता है इसी के साथ साथ जो सहायक होते हैं, ठीक है। आपको मैं बताना चाहता हूं आगे क्या है, जो स्टॉक है, इन्वेंट्री है, फर्म में क्यों रखा जाता है, इसके ऑब्जेक्ट आपको हम बताने जा रहे हैं, ठीक है। Object of inventory in the firm, ठीक है, हम आपको बताने जा रहे हैं ऑब्जेक्ट ऑफ इन्वेंट्री, ठीक है। अपने कॉपी में लिखना है आपको ऑब्जेक्ट ऑफ इन्वेंट्री, रहतिया के उद्देश्य, रहतिया के उद्देश्य।
ऑब्जेक्ट ऑफ इन्वेंट्री। रहतिये के उद्देश्य में सबसे पहले लिखना है, चाहे बिजनेस छोटा हो चाहे बड़ा हो, सबको स्टॉक रखना पड़ता है। पहला लिखना है सप्लाई ऑब्जेक्टिव्स, पूर्ति का उद्देश्य। सप्लाई ऑब्जेक्टिव्स, पूर्ति का उद्देश्य। समझिएगा, जब तक आपके पास पहले से स्टॉक नहीं रहेगा तो आप सप्लाई कैसे करेंगे, पूर्ति कैसे करेंगे। ठीक है, मान लीजिए कोई सामान खरीदने आ गया ज़्यादा ना, तो आप सप्लाई कैसे करेंगे? तो इसीलिए स्टॉक रखना पड़ता है, लोगों को चूज़ करने का ना, लोगों को विकल्प भी चाहिए, ऑप्शन भी चाहिए। जैसे कपड़ा उपड़ा लेने जाते हैं, देखो बहुत सारा कपड़ा देख लेते हैं, उसी में से काट लेते हैं, नहीं तो भी नहीं लेते, पसंद नहीं आया। तो स्टॉक रखना जरूरी है, इसीलिए सप्लाई करना है, बेचना है तो स्टॉक आपको रखना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद होता है स्पेकुलेशन ऑब्जेक्ट, सट्टे का उद्देश्य। बता रहे हैं इसका मतलब क्या होता है। स्पेकुलेशन ऑफ ऑब्जेक्ट, सट्टे का उद्देश्य। सट्टा का मतलब क्या होता है, देखो जैसे आप जानकारी होनी चाहिए, जैसे ठंडियों में ऊनी कपड़ों के लिए गर्मियों में ही लोग कम दाम पे खरीद के रख लेते हैं, जो बेचने वाले होते हैं। जब सीजन नहीं आई रहती है तो उस ऑफ सीजन में खरीदते हैं, ऑन सीजन में सप्लाई करते हैं। एक तरह से सट्टा है, कभी-कभी सस्ते में बिक सकता है, कभी-कभी महंगे में बिक सकता है। जब महंगा बिक जाता है, ज़्यादातर महंगा ही बिकता है। जैसे अभी गर्मी के समय में हम हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक फ़ैन वाले हैं, एसी वाले हैं, कूलर वाले हैं, ये लोग अपने गोडाउन में पहले से ही स्टॉक रख लेते हैं। याद रखना, एसी वाले, कूलर वाले, फ़ैन वाले ना, तो इससे क्या होता है इनको, इससे गर्मियों में महंगा बिकता है, गर्मियों में महंगा मार्केट में भी मिलता है, होलसेल मार्केट में भी महंगा मिलता है। तो इनसे सट्टा कभी-कभी हो जाता है। सट्टा क्यों कहा गया है, स्पेकुलेशन क्यों कहा गया है, भाई कोई भरोसा नहीं है कब कम हो जाए दाम, कब ज़्यादा हो जाए दाम। थर्ड नंबर आपको कंटीजेंसी ऑब्जेक्टिव्स, कंटीजेंसी ऑब्जेक्टिव, आकस्मिकताओं की पूर्ति। भाई अचानक से कब जरूरत पड़ जाए, कब इकट्ठा ग्राहक खरीदने वाला कस्टमर आ जाए तो हम जाएंगे तुरंत लाने, तो पहले से ही रखा रहना चाहिए। ठीक है, ठीक है, अब आपको लिखना है रहतिये कितनी मात्रा में रखना चाहिए, याद रखना है, in what quantity to be kept of stock, in what quantity, quantity of stock, रहतिये की क्या मात्रा होनी चाहिए, स्टॉक की मात्रा क्या होनी चाहिए, रहतिये की मात्रा क्या होनी चाहिए, भाई कितने मात्रा में स्टॉक रखा जाना चाहिए। सबसे पहला लिखना है कि व्यापारिक कंपनियों का स्टॉक 45 से 55%, ठीक है, 45 से 55%। ट्रेडिंग कंपनी 45 से 55%, कंपनियों के लिए 45 से 55% स्टॉक होना चाहिए जो केवल खरीद के बेचती हैं। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए मतलब कि जो खरीद के बेचती हैं, जो निर्माण करती है, निर्माण का मतलब जो कच्चा माल ला के बनाती हैं, 35 से 45%, ठीक है, 45% मतलब जो खरीद के सिर्फ बेच देती हैं, और जो खरीद के बनाती हैं 45 से 50%, 45 से जो खरीद के बेचती हैं 45 से 55, और जो बना के बेचती हैं वो क्या होता है पैंतालीस, 35 से 45। अब आपको बताने जा रहे हैं रहतिये का प्रबंध क्या होता है। मतलब अभी तो हम ऑब्जेक्टिव ऑफ बता रहे थे, अभी हम इन्वेंट्री क्या होता है बता रहे थे, अब आपको बताने जा रहे हैं रहतिये का प्रबंध क्यों करते हैं, मैनेजमेंट कैसे करते हैं। आपको अपनी कॉपी में लिखना है रहतिये का प्रबंध, management of inventory, management of inventory, रहतिये का प्रबंध। ये क्या है रहतिये का प्रबंध? इसमें क्या है, ज़्यादातर संस्थाएँ रहतिया किया गया निवेश चालू संपत्ति कार्यशील पूंजी अति महत्वपूर्ण भाग होता है ना, कोई दिक्कत नहीं है। इसको मैनेजमेंट क्यों करती हैं? मैनेजमेंट का मतलब भैया ना तो कम पड़े ना तो ज़्यादा हो जाएगा तो ख़राब होने की संभावना रहेगी, ठीक है, बाद में सस्ता हो जाएगा तो बड़ी दिक्कत होगी। तो मैनेजमेंट का उद्देश्य क्या होता है? सबसे पहले आपको लिखना है ऑब्जेक्टिव ऑफ, ऑब्जेक्ट मतलब उद्देश्य क्या होता है मैनेजमेंट का, उद्देश्य क्या होता है। उद्देश्य में आपको पहले लिखना है पूंजी की उत्पादकता में वृद्धि करना। हिंदी में पहले लिखेंगे पूंजी की उत्पादकता में वृद्धि करने के लिए, कैपिटल प्रोडक्टिविटी इंक्रीज, मतलब कि कैपिटल के प्रोडक्टिविटी में इंक्रीज करने के लिए, पूंजी की उत्पादकता में वृद्धि करने के लिए, ठीक है। दूसरा लिखना है मैनेजमेंट ऑफ सप्लाई, मतलब रेगुलर सप्लाई बनी रहे, सप्लाई बंद ना हो, इसके लिए, ठीक है। Management I management of regular supply, regular supply, management of regular supply का मतलब सप्लाई बंद ना हो, ठीक है। लिखना है नियमित पूर्ति के लिए, नियमित पूर्ति के लिए। उसके बाद आपको लिखना है उत्पादन का सतत प्रवाह, उत्पादन का सतत प्रवाह, फ्लो ऑफ प्रोडक्शन, मतलब कि प्रोडक्शन हमारा सतत चलता रहे, फ्लो होता रहे। चौथा नंबर आपको लिखना है मिनिमाइज ऑफ कॉस्ट, न्यूनतम लागत के लिए, कम से कम लागत हो लगे, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, उत्पादन प्रक्रिया में उतार चढ़ाव, ध्यान दीजिएगा, उत्पादन प्रक्रिया में उत्पा-, उत्पादन प्रक्रिया में उतार चढ़ाव रोकने के लिए ना, जो प्रोडक्शन की का प्रोसेस है उसमें फ्लो होता है, इनफ्लो होता है, आउटफ्लो होता है, उसको रोकने के लिए, उसको स्टॉप करने के लिए लिखना है स्टॉप ऑफ प्रोडक्शन प्रोसेस, ठीक है, of stock of production, stop of production process, मतलब ज़्यादा उतार चढ़ाव, आउटफ्लो इनफ्लो ज़्यादा ना हो पाए। उसके बाद आपको लिखना है इसका महत्व क्या होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंस ऑफ इन्वेंट्री मैनेजमेंट। आगे लिखना है इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंस का मतलब होता है महत्व। महत्व में आपको लिखना है लाभों में वृद्धि बोल रहा है, लाभों में वृद्धि, इंक्रीज ऑफ प्रॉफिट, मतलब कि इससे क्या होता है, लाभ बढ़ता है। मैनेजमेंट अगर अच्छे से रहेगा, भाई ज़्यादा माल बन जाए तब वो दिक्कत है, कम बन जाए तब वो दिक्कत है, ख़त्म हो जाए तब वो दिक्कत है, सप्लाई ना हो तब वो दिक्कत है, तो इससे प्रोडक्शन का लाभ बढ़ता है। दूसरा आपको लिखना है रहतिये में न्यूनतम निवेश, रहतिये में न्यूनतम निवेश, Minimum investment of stock, कम से कम निवेश होना चाहिए, कम से कम पैसा खर्चा होना चाहिए, ठीक है। तीसरा आपको लिखना है कुशल भंडारण, ठीक है। कुशल भंडारण का मतलब क्या होता है? स्टोरेज, मतलब कि एक अच्छा स्टोरेज होना चाहिए, स्किल स्टोरेज मतलब सामान को रखने का एक तरीका होता है इन्वेंट्री में, गोडाउन में। ऐसे नहीं कि ला के फेंक दो बस उठा लो, कौन सा सामान पहले आया बाद में गया, क्वालिटी सब आपको आगे पढ़ने को मिलेगा। सतत प्रोडक्शन, ठीक है, सतत उत्पादन, कॉन्टिन्यूअस प्रोडक्शन, हमेशा उत्पादन को बनाए रखने के लिए। उसके बाद आपको लिखना है, इसके कुछ मेथड हैं, उस मेथड को हम आपको आगे बताएंगे, जिसमें कह रहा है E O Q method, star स्तर इसका होता है, ये सब चीज़ें आगे पढ़ेंगे।